भारत के इस हाथियर के अगर आँख खुल गए तो पकिस्तान भस्म हो जायेगा और चीन रडाख बन जायेगा और भारत का एक ऐसा हाथियर जिसका नाम काली पर रखा गया है एक ऐसा हाथियर जो दुस्मनों को वैसे ही नास करीगी जैसे मा काली करती है काली मा का नाम सुनते ही बड़े से बड़े राक्षस जिस तरह से कापते हैं ठीक उसी तरह से ही चीन और पकिस्तान इस भारती यहां थियर का नाम सुनते ही उल्टे पाव भाग खड़े होते हैं यहाँ दोनों देश अपनी हरकतों से बाज नहीं आते हैं एक तरफ एलोसी में पकिस्तान हमेशा सीज फायर तोड़ता है तो दुसरी तरफ चीन एलोसी पर भारत में गुस्पैट करने की नकाम कोसिस करता है लेकिन जब काली की बात आती है तब यहाँ दोनों देश पीछे भागने लगते हैं अखिर क्या है इस वेपन में जिसके वज़ों से चीन और पकिस्तान ही नहीं बले एक दुनिया के तमाम देश इस भारती आतियार से खौफ खाता है तो आईए जानता है इस वीडियो में भले ही कसमीर मामले को लेकर के पकिस्तान और चीन दोनों गुष्टाखिया करने पर उतार हूए लेकिन हम भारतियों को घबराने के जरूरत नहीं है क्योंकि काली हमारी इन दोनों बड़े दुसमनों को एक साथ सांभाव सकता है यह भारत का सबसे गुप्ध हतियार है जिसे भारतिय एजनसी भाभा एटोमिक रिसर्च सेंटर यानि बार्ग और रक्षा अनुसान धाना और विकास संसतान यानि DRDO दोनों ने मिलकर भारत के लिए सबसे सक्ति साली काली हतियार का निर्माण किया है यह एक बहुत सिक्रेट मिसन है जिसके बारे में ज्यादा जनकरी बाहर नहीं आई है बहुत गुप्ध है भारत का यह मिसन भारत का यह सिक्रेट हतियार प्रजेक्ट इतना गुप्ध और अहम है कि ततकालीन रक्षा मंतरी मनोहर परिकर से जब राश्ट हित का हवाला देकर लोक सभातक में इससे सम्मंदित सवाल पूचा गया था तो उन्होंने इसकी जनकरी देने से साफिन कर कर दिया था दरसल मनोहर परिकर जब रक्षा मंतरी थे तब उनसे लोक सभा में परस ने किया गया वो अतीस सम्मेदन सील है और इसकी जनकरी का खुलासा देश किस रक्षा के हीत में नहीं है तो इसलिए रक्षा मंतरी की इस ब्यान से असपस्ट हो जाता है कि काली पर लगतार काम चल रहा है और इसके बारे में सरकार कोई भी जनकरी सारवजनिक नहीं कर सकती है काली से बेहर खौफ जदा रहता है पकिस्तान भारत के गुप था थी यार काली से पकिस्तान इतना ज़्यदा खौफ जदा रहता है कि 5 अपरे लूद 2012 में पकिस्तान के कवजेवले सियाचीन के गयारी सेक्टर में भयानक बरफानी तुपान आया था और वहाँ एक गलेसियर का बड़ाई से गिर गया था जिसमें पकिस्तान आर्मी के बेस केंप कुरी तरह से तबाह हो गया था और उसके करीब 140 से निक भी मारे गये थे जिसके बड़ पकिस्तान में यह आरोप लगाया गया कि भारत ने टेस्टिंग के तौर पर गलेसियर को पिगलाने के लिए अपने सिक्रेट हंतियार काली के इस्तेमाल किया है लेकिन आपको यहाँ बता पकिस्तान के यह डर बिल्कुल गलत था क्योंकि काली लेजर बीम नहीं बलिक एलेक्ट्रो मेगनेटिक बेबस पैदा करता है जो बर्फ नहीं पिगला सकती बल्कि इलेक्ट्रोनिक उपकरणों को जाम कर देती है और उसे कबार बना देती है लेकिन पकिस्तानीयों को यह बात कहां समझ में आने वाली थी विलोगाज भी काली का नाम से खौफ खाते हैं आपको बता दे काली के निर्माण की योजना साल 1985 में भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर के डाइरेक्टर डाक्डर आरशी दंबरम ने इसकी योजना बनाई थी लेकिन इस पर काम 1989 में जाकर के शुरू होगा काली पर पिछले 30 सालों से काम किया जा रहा है और तब से इसके कई वर्जन थ्यार किया जा चुके हैं पहले काली 80 फिर काली 100 इसके बाद काली 200 फिर काली 5000 और अब काली 10,000 विक्सित किया जा चुका है इस काम में DRDO भी बारके के साथ मिलकर काम कर रहा है आपको बता दें काली का मतलब है कीलो एंपियर लिनियर इंजेक्टर यह बहुत बड़ी मातरा में उर्जा पैदा करने वाला यंत्र है यह एक सेकेंड के हजारों हिस्से में एक बहुत बड़ी उर्जा का उत्थफान उत्थपन करता है जोकि किसी भी उलेक्ट्रोनिक डिवाइस के तुरंत खराब करके उसको कबार बना सकता है यह भारी बत्रा में इलक्ट्रो मेगनिक तरंगों की बोचार करता है काली, हवाई जहाज और मिसाहिल के इलक्ट्रोनिक, इलक्ट्रिक सरकीट और छीपों को इलक्ट्रोन माइक्रोवेब तरंगों के सक्तिसाली परहार से फेल करके उन्हें कूछी पलों में तबाह करके कबार बना सकता है यही नहीं इसकी बीम के जरिये UAV और सेटिलाइट को भी गिराया जा सकता है काली के अंदर छोटे छोटे उपकरणों में उर्जा को संगरहित करने की छमता होती है जिसको किसी भी वक्त एक साथ एक जटके में रिलिज़ किया जा सकता है इसकी तुलना आप घरेलू कैप सीटी यानि कंडेंसर से कर चकते हैं जिसमें उर्जा जमा होते हैं और जब आप इससे छूते हैं तो आपको करन्ट का जटका लगता है काली भी ठीक इसी तरज पर काम करता है काली के सुरुवाती वर्जन में एक गीगावाट उर्जा नैनो सेकेंड्स में निकलती थी लेकिन भारत के पास इस बक्त काली का जो वर्जन है वा चालिस गीगावाट तक उर्जा उत्पन कर सकता है एक सेकेंड में जो तबाही मचाने के लिए प्रयाप्त है काली 10,000 में इतनी छमता है कि वा 40 गीगावाट तक उर्जा सिर्फ 100 मिलिसेकेंड में उत्पन कर सकता है सुरुआत में काली को भारत के सुपरसोनिक विमानों की जाच के लिए तैयार किया गया था पहले योजना बनाई गई थी कि काली को हमारे सेटलाइट पर तैयनायत किया जाएगा जिससे कि किसी भी प्रमणू हमले की स्थिति में उन्हें कोई नुकसान ना पहुंच सके और हमारे उपकरा सुर्य की कास्मिक किरोंड से भी सुरक्षित रहे लेकिन साल 2004 में काली 5000 के निर्मण कर लिया गया तब इसकी उर्जय संग्रहन और उर्जय विसफोट की छमता को देखते हुए इसे इसे हथियार के तोर पर विक्सित करने का फैसला लिया गया लेकिन इस बात से कोई इनकार नहीं कर सकता कि एक हथियार के तोर पर काली बहुत कारगर है क्योंकि यह किसी भी इलेक्ट्रोनिक उपकरण को तुरंत नश्ट करने में सक्चम है अपने इस छमता की वज़े से काली लडाको बीमानों और मिसाइलों के इलेक्रोनिक सर्कीट को नस्ट करके उसे उन्हें तुरंत बेकार कर सकता है और विसा बजाशा है दरसल आजकल सारी मिसाईले और लड़ाकों विमान जीपिएस टेकनोलोजी पर काम करते हैं और काली किसी भी तरह की तक्निक का दुस्मन है इसलिए यह लड़ाकों विमानों और मिसाईलों का काल भी कहा जाता है काली दुसमन के टेंग को लड़ाकों बिमानों मिसाइलों और यहां तक की नौसेनिक जहाजों शेटलाइट्स को भी चंद पलों में कबाल का धेर बना सकता है और दोस्तों काली की एक और खासियत यह है कि यह अपने प्रहार से जहाज का सरा इलेक्ट्रोनिक सिस्टम तबाह कर सकता है जिससे कि वो जहाज महीनों तक समुन्दर में भटकता रह सकता है काली की इनी खासियोतों के कारण इसे भारत की दुसमनों का काल का आ जाता है पहले के समय जिस देश के पस जितने एटम बम होते थे वही भी जेता घोसित कर दिया जाता था लेकिन आज का जुग है आज का जो जमाना है शुपर्सोनिक मिसाइल बर्मोस मिसाइल और काली जैसे हाथ यारो के संग्रह से अब लगता है कि भारत महा सकती साली देशो की स्रणी में आ गया है आसा करते हैं हर भारतिये के गवरोपो बढ़ाने वाला या वीडियो सावित होगा और आप सब को पसंद आया होगा इस वीडियो को अपने तक ना इसे ज्यादा से ज्यादा सेर करें मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए आप सभी का धन्यवान